कक्षा नाइन्थ के देखिए सभी विद्यार्थी ध्यान दें, आज के इस वीडियो के अंतर्गत देखिए आज मैं आप सभी को अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए विषय हिंदी का एक ऐसा पेपर यहाँ पर बताने जा रही हूँ जिसके 90 परसेंट परीक्षा में आने के चांस है और ये पेपर आपको अच्छे अंक प्राप्त करवाने में आपकी मदद करेगा। तो चलिए बिना किसी डाउट के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न दिया गया है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, कि सुमति कौन था। तो सुमति था आपका आ और बा दोनों, ठीक है। तो इसमें आपका आ और बा आएगा दोनों, यानी कि लेखक का सह यात्री भी था और एक बौद्ध भिक्षु भी था। दूसरा प्रश्न है कि सलीम अली की पत्नी का नाम क्या था? तो उनकी पत्नी का नाम था तहमीना, ठीक है। क्या नाम था उनका? तहमीना। तीसरा है साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो इसका आपका आंसर रहेगा केरल में, ठीक है। कहाँ पर है स्थित? केरल में। तो चलिए स्क्रीनशॉट ले ले आप प्रश्नों का। इसके बाद में हमारा है चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न दिया गया है कि तिब्बत में खेती की व्यवस्था देखते हैं, कौन देखते हैं? भिक्षुक। पांचवा है गुरुदेव शब्द किस भारतीय महापुरुष के लिए प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका रविंद्रनाथ टैगोर। और प्रेमचंद जी के प्रेमचंद जी कैसे साहित्यकार थे? तो वो थे आपके यथा यथार्थवादी, ठीक है। कैसे थे? यथार्थवादी। तो स्क्रीनशॉट आप अच्छे से ले और अच्छे से कंप्लीट करें। अब हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए हमारा अगला प्रश्न है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। पहला है शांति निकेतन की स्थापना डेडेडेस ने की। तो किसने की थी शांति निकेतन की स्थापना? तो इसका आपका आंसर रहेगा रविंद्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। आप अपनी बुक में इनको नोट करते चले। इसके बाद में कबीर डेडेडेस परंपरा के संत थे, तो इसका आपका आंसर रहेगा दूसरे का निर्गुण। इसमें आएगा निर्गुण, ठीक है। चलिए हम अब तीसरा प्रश्न कंप्लीट करेंगे। आप उनका स्क्रीनशॉट ले ले या अपनी बुक में नोट कर ले। तीसरा प्रश्न है रसखान ने डेडेस छंद में रचनाएं लिखी, तो इसका आपका तीसरे का आंसर रहेगा सवैया। क्या आएगा इसमें? सवैया, वे या। चौथा है दया दावानल का अर्थ डेडेस है जंगल की आग, जंगल की आग। ठीक है, चलिए अब हम पांचवा देखेंगे। पांचवा प्रश्न है पत्थरों द्वारा पानी पीना में डेडेस अलंकार है। तो इसमें आपका अलंकार है मान, मानवीकरण। ठीक है, चलिए छठा प्रश्न है माँ अपने बच्चों का हमेशा डेडेस चाहती है। क्या चाहती है माँ? बच्चों का सभी का कल्याण चाहती है। ठीक है, चलिए तो आप स्क्रीनशॉट ले लें और अच्छे से कंप्लीट कर लें। अब हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए हमारा अगला प्रश्न है सत्य असत्य। पहला है अलसी एक तिलहनी पौधा है, तो ये बात आपकी सत्य है। दूसरा है केदारनाथ अग्रवाल प्रयोगवादी कवि है, तो ये आपका सत्य है। तीसरा है दक्षिण दिशा यमराज की दिशा है, ये भी सत्य है। रीढ़ की हड्डी एकांकी की नायिका उमा है, तो पांचवा सॉरी चौथा आपका सत्य है। पांचवा टिहरी बांध राजस्थान राज्य में, तो यह सत्य है। छठा आपका असत्य रहेगा। ठीक है, चलिए तो स्क्रीनशॉट आप बढ़िया से ले लें और अच्छे से कंप्लीट कर लें। इसके बाद में हमारा है अगला प्रश्न, जोड़ी दो बैलों की कथा। पहले की जोड़ी आपकी ये रहेगी मुंशी प्रेमचंद, रसका लहसा की ये रहेगी आपकी सवैया। तीसरी सांवले सपनों की याद जाबिर हुसैन। चौथी ये वाक की जोड़ी आपकी लगेगी लगदात। पांचवी है कैदी और कोकिला, इसकी जोड़ी है माखनलाल चतुर्वेदी। ग्राम्यश्री, इसकी जोड़ी है आपकी सुमित्रा नंदन पंत। ठीक है, चलिए जोड़ी का स्क्रीनशॉट ले ले और कंप्लीट कर ले। अब हम देखेंगे एक वाक्य में उत्तर। तो देखिए पहला है हमारे यहाँ पर कि परम धाम भेजने का क्या अर्थ है, तो इसका आपका आंसर रहेगा मार डालना। क्या आएगा इसमें? मार डालना। ठीक है, पहले का आंसर कंप्लीट। इसके बाद में है दूसरा, क्षिति मोहन सेन कौन थे? तो ये एक प्रकांड विद्वान और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। ठीक है, तो इसका आंसर आपका रहेगा एक प्रकांड विधान और स्वतंत्रता क्या थे? सेनानी। ठीक है, चलिए आप स्क्रीनशॉट ले लें और कंप्लीट कर लें। इसके बाद में तीसरा, खा खाकर में कौन सा अलंकार है? तो ये अलंकार आपका है पुनः रुक्ति प्रकाश अलंकार। पुनः रुक्ति प्रकाश अलंकार। ठीक है, चलिए इसके बाद में हमारा है चौथा प्रश्न, कवि ने जेल को किसका डेरा बताया है? चोर और हवाओं का। इसमें आएगा आपका चोर और हवाओं का। ठीक है, चलिए पांचवा है, प्रकृति ने कुशल चित्रे किसे कहा जा कहा है? कवि श्री सुमित्रा नंदन पंत। सुमित्रा नंदन पंत, यहाँ पर आप बस केवल इतना लिख देना, सुमित्रा नंदन नंदन पंत। ठीक है, चलिए इसके बाद में छठा है हमारा कि वृंदावन कौन प्रसिद्ध है? तो श्री कृष्ण की लीला स्थली होने से। वृंदावन क्यों स्थित है? तो इसका आंसर आएगा आपका कृष्ण की लीला स्थली स्थली होने से। ठीक है, कृष्ण की लीला स्थली होने से। चलिए तो स्क्रीनशॉट आप अच्छे से ले लें, कंप्लीट कर लें इनको। चलिए अब हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है कि किस संसार में सच्चा संत कौन कहलाता है? इसके अंत कवि ने कोकिला के बोलने के किन कारणों की संभावना जताई? ग्राम श्री कविता में किस मौसम के सौंदर्य का वर्णन है। प्रबंध काव्य किसे कहते हैं, इसके भेद बताइए, उदाहरण दीजिए। रस की परिभाषा लिखते हुए बताइए कि रस को निष्पत्ति कैसे होती है। कांजी हौज में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती है। ठीक है, चलिए बाकी के प्रश्नों को यहाँ से आप स्क्रीनशॉट लेते चलिए और अच्छे से इनको आप कंप्लीट करें ताकि आप अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सके। देखिए इस चैनल के ऊपर आपको वार्षिक परीक्षा के लिए छः मॉडल पेपर दिए जाएंगे विद सॉल्यूशन विद पीडीएफ के थ्रू। आप चैनल पर जाएंगे तो नाट पे आपको एक नंबर मिलेंगे, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर पूरी जानकारी ले सकते हैं।